अगर मैं से मंगल सुत्र नहीं पेनाता तो वो लोग मुझे जान से मार देते भाई उन लोगों ने मुझे धमकी देथी लोग रही मुझे माप कर दीजिए ये सब क्या हो रहा है बिटा इस दरी है वो देखिये क्या बात है है क्या कर रहा है तो जो कुछ भी हो रहा है रिकॉर्ड कर रहा है अगर तुम इसे मार दोगे तो तुम्हारी परिवार को कौन देखेगा तो जो हुआ है अगर यह सब आप देखते हैं न मालिक तो बहुत खुश हो जाते है जो काम मुझे करना चाहिए था तूने कर दिया इसलिए गिफ्ट ले ले वो जिस लड़की से शादी करने वाला था उसकी दूसरे से करवा कर तूने उसके चहरे पर कालिक पोड़ दी है यह मेरे लिए बहुत हो जाए अब यह अब यह और वह तड़परा है उसे मैं देख नहीं पा रहा हूं यार यह सब कैसे हो गया कर दो जाए यह हुँँए अध CONSUMER आर उसे ! कर दो बत्रोर प्रेपते है यह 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 हुआ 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 तुम लोगों की दुश्मनी मेरे साथ थे तो उस मासूम लड़की की जिन्दगी तुम लोगों ने तबहा कियों की मेरे घर पर आकर मुझे पर ही हाथ उठाया तुछे देख लूगा मैं दो दिन के लिए उठी जा रहा हो साथ में चलोगी अरे साब अरे साब ये क्या करें ये प्ली स्टेशन ने अरे बात क्या है बताएंगे क्या हुआ ये भी उखाड नहींगे जो हुआ वो बता बताता हूं वो क्या हना साब टंदन मनी जिस लड़की शादी करने वाला था उस लड़की की किसी लड़के से जबरदस्ती शादी करवा दी इसलिए तो मनी को इतना गुस्सा आया और ये यहां के हम सब को धोकर चला गया हमारी इज़द चली गई यार तू अभी उस मनी को सड़क पर मारते हुए पुलिस स्टेशन लेकर आओ और उसके हाथ पैर तोड़ देना समझे कि नहीं मैं आपको गुसा समझता हूँ, अरेस्ट नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते साहब, अगर मैंने उसे अरेस्ट किया तो आप प्रब्लम में पढ़ जाएंगे ये क्या कह रहा हूँ, जो समझ में है वो बोलो सेक्शन 352 के अनुसार, उस पर मारपीट का केस कर सकते हैं फिर वो केस कोट में जाएगा, वकील पूछेगा कि बात क्या है लड़की को किड्नैप कराके उसकी शादी करवाई अगर उसने बोल दिया तो आपकी कानी खतम, कानून का फैसला यही होगा मैं जानता है ना मैं कौन हूँ, अब तू मुझे कानून सिखाएगा मैं जानता हूँ कि आप कौन है लेकिन कानून सबके लिए एक है अगर उसके उपर मारपीट का केस किया भी, तो वो एक या दो महिने में ही बाहर आ जाएगा अगर कोड गया, तो लड़की को कड्नैप किया है, शादी करवाई है, क्रिमिनल ओफेंस के तहट, आपको जेल हो सकती है आपको क्या चाहिए? सिर्फ इतना ही नहीं, आप एलेक्शन भी नहीं लड़ पाएंगे, और पद भी चला जाएगा ए वकील, मैं कन्फ्यूज हो रहा हूँ चोटा मोटा कन्फ्यूजन नहीं, यह बहुत बड़ा कन्फ्यूजन है पहले तुम दोनों को मार देना चाहिए, चलो ठीक है चलो ऐसे घूर के क्या देख रहा है? तीन महीने के भाड़े का क्या हुआ? भाड़ी के लिए पैसे तु निकाले थे, मेरी बीवी की बहन की शादी में वो पैसे खर्च हो गए मालिक अगले मैंने मैं सब चुका दूँगा मालिक तेरी एक साली भी है, यह तुने कभी बताया नहीं तेरी इतनी खुबसूरत साली है, भाई को पता ही नहीं था नहीं तो दुकान फ्री में दे देते, खुछ बाड़ा नहीं लेते पहले तु यह चाबी मुझे दे मालिक, इस दुकान के साहरे ही हम जिंदगी हो साहरे है अगर आपने यह चाबी ले ली तो हम कैसे जिएंगे मालिक महरबारी कीजिए आप पर हाँ मालिक, चाबी दे दीजे मालिक मैं आपके पहर बढ़ती है मालिक ठीक है, इस चाबी को तुम रख लो और यह मंगल सुत्र मुझे दे दो जब तीन महीने के भाड़े का इंतिजाम हो जाए तो यह मंगल सुत्र लेते जाना नहीं मालिक, मंगल सुत्र मंगल लीजिए यह मंगल सुत्र जिसे तुने छूने की कोशिश की यह तेरी भैंस की लगाम नहीं है बलकि एक औरत का पवित्र मंगल सुत्र है उसे जिसने बांधा है सिर्फ वही चू सकता है तुने भाई को परहाथ उठा हो थाई फिर किसे बांधा को नहीं हुऑ उआ थाई लब Tá भाई सेंट्रल मार्केट में टेंडल मनी बुरी तरीके से पीट रहा शेरवा को हाँ भाई तेरे उपर कोई उठाने वाला नहीं है तो तो कुछ भी करेगा पैसे के लिए तुने एक आउरत के मंगल सूतर पर हाठ डाल दिया अगर दुबारा मैंने तुझे ऐसा करते हुए देखा ना कि तु अपनी बतनी को कंट्रोल नहीं कर पाता है फिर इतनी बड़ी मुझे क्यों रखी है मैंने कहा रखी वो तो अपने आप आप आजाती है पेट दर्द हो रहा है नारेल पानी मंगवाया था ना तो यहां खड़े ओकर गपे मार रहा हो चल चलिए चलिए लेकर आओ उ कि तुप रहो मामा इतनी चोटी मूझ रखकर कितना बोल बचन दे रहा था इस गाओं में सब लोग ऐसे ही बोल बचन देते हैं क्या अरे ऐसे उदास है जैसे घर पर कोई मातम हुआ है यानी इसकी जो बेहन है ना शादी वाले दिन रात में भाग गई उसकी उमर क्या थी? तिरपन साल तिरपन साल उमर होने के बाद भी तेरी बेहन मरने से बहतर भाग गई ये सोच कर तुझे खुश होना चाहिए अच्छा तुझे किसी के उपर कोई शक है क्या? अरे वो है ना भाई इसके घर के सामने एक बैचलर रहता है ये बोल रहा था इसे उस तरशक है क्या रे तेरी बेहन की उमर अभी तिरपन साल है और वो एक छोटा सा बच्चा है बैचलर करके बोल रहा है छोटा लड़का ऐसा कर सकता है क्या? ये ऐसा पंच मार होंगा ना तेरे मुझसे सारा कोल्ड रिंग बार निकलाएगा डाचलर बोला था लड़का नहीं बोला था तो उस कमीने की उमर 63 साल है पता है अरे मुझे चपल उतार कर मारना तो मुझे लग रहा है ना वो लोग या तो उटी गए होंगे या कोडाई कल में हानीमून मना रहे होंगे माजे से अरे हानीमून तो छोड़ो वो सिंगल मून मी नहीं मना सकते हैं तू अपनी बेहन और जीजा को काशी रामेश्वर में जाकर ढूण यहां ढूनते ढूनते तु बुढ़ा हो जाएगा बेवकूफ कहीं का तुझे क्या चाहिए मामा वह आपको बुला रहा है ये भी ना अरे चावला बुला रहा है आपको वो क्या पी रहा है अद्रक के चाय क्या पी रहा है वो लेमन टी नॉर्मल टी यह कौन सी चाय है दादा वो कौपटी है उसमें डवल शक कर डाल कर एक सिंगल चाय बना एसे बोलो ए तु अपने बीवी को लेकर गौर्मेंट होस्पिटल में चला जा वहीं पर तुझे कोई ना कोई बीच में आ जाता है नमस्ते मेले साब नमस्ते मडी कल सेंट्रल मार्केट में तुमने शेरवा को बहुत मारा यह सुनते ही मुझे ऐसा लगा जैसे मैं फाइव स्टार होटल में आइस क्रीम खा रहा हूँ है लेकिन आप क्या कहना चाहरे है मुझे को समझ में क्या कहा है समझ में नहीं आ रहा है दुश्मन के दुश्मन दोस्त होते हैं वाइज ठीक है तुम्हें अच्छे से समझाता हूँ तुमने जी शेरवा को मारा है ना वो एक नंबर का धोके बाज आदमी है उसके पास करूनों रुपय है वो मारकेट में ब्याज पर पैसा देता है और उसने बहुत पैसा कमाया है लेकिन जब मैं अपना पैसा मांगता हूँ तो वो मुझे टाल देता है पैसा वापस ही नहीं करता तू उसे खतम कर दे, उसे जितना पैसा चाहिए वो मै दूंगा सर, आप ये क्या बूल रहे हो सर अरे उस धोकेबास को मारने के लिए बोल था आप गलत इंसान के सामने बात कर रहे हो सर आपने क्या सुचा कि आपने जो कहा वो करने के लिए मैं कोई गैंग्सटन हूँ क्या और हाथ मिलाने के लिए मैं कोई राजनेता भी नहीं हूँ एकदम साही बात है गाड़ी निकाल रहे जल जल गाड़ी निकाल मनी, उस दिन तेरे साथ मार्केट में जो लड़ाई हुई थी ना, तुम एक बहादूर इंसान हो, ये मैं समझ गया हूँ, लेकिन आज जो तुमने कहा, इस बात से मुझे पता चल गया, कि तुम एक अच्छे इंसान भी हो, आज से हम दोनों दोस्त बन के रहेंगे भाई गाव में कितनी लड़कियों की शादी होती है, लेकिन मेरी बेटी की नहीं हो रही है, क्या पापा, सुबह-सुबह पीकर आए हो, पीकर ही मैं फैसला कर पाता हूँ, सुबह और या शाम हो, ये बंजर मचली है, सर और पूज को काट देना, बसारा डाल कर फ्राई कर दे, भ आप यहाँ पर कब आए, जब तुम मचली के साथ खेल रही थी ना, मैं तभी आ गया, मैं खेल नहीं रही थी, मैं इसे साफ कर रही थी, आय हाय हाय, नाच ना, वे आंगन टेढ़ा, यार तुम्हें एक लड़की होकर, एक मचली को साफ नहीं कर पा रही हो, तो पता नहीं अब तुम ससुराल में क्या कर पाओगी, क्यों रहे, उसका ससुराल और माईके दोनों यही है, यह खार, लेकिन किसके साथ, मार दूंगी, क्या मजाग कर रहा है, तुझे तो पता है ना, कि आजकल लोग कितने धोके बाज होते हैं, मैं तो इसके ठंका अगी देखो रहा एसे काटते हैं, यह ले, अरे, क्या हो, दिखा, दर्द हो रहा है मजी, अब आए, जर्रा उधर देके कुछ जाधा नहीं हो रहा है, हाँ, नेरा ही दामाद हो रहने थे, भाई, यह आपका मांजा कुछ ज्यादा नहीं कर रहा है, इसके साथ, उसके छिड़ने की उमरे है, छिड़ने दे, मुझे शर्म आरी है, भाई, अरे, वहाँ जाकर देखो ना, यहाँ पुतले की तरह क्यों खड़ेव अपना चेरा चुपा कर, हाँ, लेकिन खुण तो रुकी नहीं रहा है, खुण? मचली काट रही थी क्या तू? चल निकल, इतना टाइम लगेगा तो खाने को कब मिलेगी, क्वाटर जई पेट भरना होगा. कैसे आएंगे? हम लोगों ने तो पंचायत में पैसा बरकर इस तलाप को किराये पर लिया है. कैसे पैना तो उसका सर काट डालूगा. कीप इट अप्टू, जल्दी माला पैनाओ नहीं यारे. मामा, वो सब कुछ उरहने दो, पहले पांडू होटल में जाकर माल उतार दो. माजी, पुजा की टोकरी देना? मामा जी, मैं अभी मंदिर में आया हूँ. इसे दे दो. Sorry. अरे, यह तो अपने ML की माल है. जब से यह मोबाइल आया है, पूरी दुनिया बरबाद हो गई है. आप इसे क्यों बोल नहीं है? यह लोग कभी नहीं सुधरने वाले. मुझे एक डाउट है भाई. बोल क्या है? यह हमेशा कल-कल-कल करके हसता रहता है, लेकिन आज इस फ्यूजब की तरह बैठा क्यों है? नर्स ने इसका फ्यूजब लड़ा दिया है. क्या बोल रहे हो भाई, इसने ऐसा क्या किया? पेट में दर्द हुआ तो हॉस्पिटल गया था ना? नर्स ने कहा, मैं आ रही हो, तुम बैठो. क्यो ठीक का न? तो फिर नर्स आय थी क्या? नर्स थो आय थी तो, उसने इससे क्या पूछा, जर पूचıı से? नर्स ने क्या पूचा भाई, एक दिए टो मुझ से पूच रहा, उससे पूखना. नर्स ने क्या पूच भाई. मैने कहा था, बरदाष्त नहीं हो रहा है, तो उसने कहा बेठ पर लेड जाओ. इसके कान के नीचे बाइदा कर भगा दिया इसको, वो बंद कर अपने, अरे चल डाल इसमें कौन हो तुम लोग, ये सब शादी वाले घर में रखना चाहिए, यहां क्यों रख रहे हो साहब नहीं यहां रखने को बोला, ये आप कहती हैं तो ले जाता हूँ, अरे साहब भी आ गए नमस्ते, नमस्ते, मैं नहीं रखने के लिए बोला था, नमस्ते ए मड़ी, ज़रा इदर आना देखो कौन आया है, कौन है मामा जी नमस्ते बेटा, अरे आप और अचनक यहां पर आये न, विश्वास को भूलना विश्वास नहीं, जो दिन बुरा हो उसे भूल जाना अच्छी बात है, सुनो बेहन, बहुत पढ़ाई की है इनोंने, बहुत अच्छी कावते आती हैं इने, मेरा नाम शेरवा है, और मार्क के लिए चाय ले करके आओ, आप भी लाती हूँ बहिया, मनी, एक जरूरी बात कहनी है, इस साल बिलर पिड़ी मचली का तिवहार होगा ऐसा लग रहा है, क्यों? गाउं में जो तलाब है न, उसकी निलामी शराब बैपारी MLA करवाने वाला है, मैंने तो यहां तक सुना है कि गाउं के किसी भी इंसान को तलाब की मचली नहीं चूने देगा? क्या मचली को चूने नहीं देगा? यह क्या उसके बाप का तलाब है, कौन इससे निलामी मिलेगा? इन दोनों ने पैसा देकर गाउं के तलाब को खरीद लिया है क्या? अगर मैंने तलवार उढ़ा ली उनके हाथ पर अलग कर दूंगा मामा आप ज़रा शांत रहिए ये मैं देख लूँगा धन्यवाद जी पीजी जानते ही हैं अगर उस दिन आपका बेटा नहीं होता तो आप मुझे जिन्दा नहीं देख पाते हैं अब मैं चलता हूँ अच्छे लोग की जिन्दिगी में ऐसे कश्ट तो आते ही रहते हैं इससे घबराना नहीं चाहिए अरे क्या हुआ तलाब को यह ऐसे क्यों देख रहा है अगर यह इस तरह से देखेगा तो सारी तलाब की मचलिया मर जाएंगी इस तलाब को मैंने लीज पर लिया है अगर कोई यह कहे कि मचली का तेवहार है और मचली पकड़ने आये तूसे अंदर मत जाने देना समझा के नहीं जाने दूंगा हाँ हर साल बिल्लर पट्टी तलाब में अपने गाउं की जंता के लिए मचली पकड़ना ही उनका रिवाज है उस रिवाज को बदलकर अपने गाउं के तलाब को लीज पर देने वाला और उठाने वाला कौन है पाल तू बाते मत किया करो हां क्या शेरवा जगह बदलते ही जबान ज्यादा चलने लगी है इस तालाब को मैंने लीज पर लिया है कोई भी इसके अंदर नहीं जा सकता है अगर कोई गया तो उसके हाथ पर तोड़ देना बाकी में देख लूँगा अब दर भोग है क्या तो ऐसी बाते कर रहा है तू हाथ पर क्या तोड़ेगा हम तुझे बैंकन की तरह उखाड कर फैंक देंगे यह तुम लोगों को जो पैसे का घमन चड़ा हुआ है ना उसके दम पर तुम लोगों ने पंचायत को खरीदा होगा लेकिन जनता को तुम लोगों कभी खरीद न नगली रखा है नगली सौमी जो अब चाप खड़ा रहाने तो यह तुझे काट देगा हाथ में आई तलवार तेरे गले तक पहुंचने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा समझा इसलिए मुझे डराने की कभी कोशिश भी मत करना हमेशा की तरह इस बार भी मचली फेस्ट मेरी पावर को जाने बिना बहुत कुछ बोल गया है मैं कौन हूँ इसे दिखा दूगा इसे काला सुपईया नहीं बोला होता ना तो मैं सफेद सुपईया मैं तो भूली गया अगर काले सुपईये ने आपके बारे में नहीं बताया होता तो मैं तो भूली गया था यह डॉक्टर तो बहुत हैंसम लग रहा है तुझे पसंद है ना तो चुप रहे ना क्योंती पहले हमारे संबंदी को दो यहां ले आओ दो उसे दे दो लड़की तो अच्छी है नहीं चाहिए पहले इंको दो बेटा तुम्हें लड़की पसंद है ना अगर तुम्हें बात करनी है तो कर सकते हो नहीं मा आपको पसंद है मुझे तो पसंद है सुनिये जी आपको पसंद है न उसको पसंद है तो हमें क्या हमारी तरफ से ओके है ठीक है भाई पहली बात ये कि आपकी लड़की उन्हें बहुत पसंद आ गई है अब दूसरी बात सिर्फ आपके पास है वो अब दरसल मैं कुछ बोलू क्या बोलू ना कोई बात नहीं मेरी बात को गलत मत समझेगा मेरी बेटी को देने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है मैं ओपरेशन है इस घर को गिरवी रखकर भी ओपरेशन के लिए पैसे पूरे नहीं हो पा रहे हैं आप किसी भी चीज के बारे में चिंता मत कीजिए भगवान के कृपा से हमारे पास किसी भी चीज की कमी नहीं है इसलिए हमने सोचा है कि इन दोनों की शादी सीधे साधे तर सभी लोगों का दिल बहुत ही अच्छा है इन्होंने सही कहा था आप लोग जैसे संबंधी मिलना मेरे लिए सौभाग्य की बात है अपने अपने घालियां उठाइए यह थाली देना साथ लाव लुए यह लेजिए पांजे यह तो अपने जैसा ही घ्राइब पीली है साथ मीने इसा ही लोग रोड़ पर ऐसा ही करते हैं कि अधर रोड़ पर ही आसा करते हैं सामन। तो और मिद्र जुह किरला ता Canvas स्वार्व दॉर सब्सकाइब से अपनी जवनी जुम्राबर जुम्राय। The वारना मुह नहीं बचेगा तेरा अरे सुनो आपकी शादी होगे क्या है लगता है मैं कुवारा ही मरूंगा आली ज्यादा सरामत पीजिए जो रहे इसी तरह मेरे दादा जी दो पैक पेकर बात्रों में हाथ दोने के लिए गये थे रशे में वो फिसल कर गिरी गये उसके बाद वो कभी नहीं उठे इसलिए ज्यादा पिएंगे तो आप भी जल्दी उठ जाएंगे वेलम बटी तराब को हमने दो लाग देकर लीज पे लिया था उसने हमें मचली पकड़ने से रोका और जंता को मचली पकड़ने के लिए छोड़ दिया आपने उसे लिखवा कर तो लिया था ना यही सोच के तो दिमाग खराब हो रहा है इनका दिमाग खराब है नोट कर लो पर आप तो फुल शराब पी के मज़े ले रहे हैं मुझे यहां क्या मज़ा आ रहा है, मैं तेरी तरह शराब का व्यापारी नहीं हूँ, मैं हूँ जनता का प्रतिनी धी, MLA को जो भी करना चाहिए, सोच समझ कर करना चाहिए मेरे गाओ में पांच एकड़ जमीन है, और एक पंप सेट भी है, वो तेरे नाम कर देता हूँ, तु हाँ तो बोल, बस काम हो जाएगा, मेरी रखेल बनेगी क्या उस दिन तुने लड़की को टक्कर मारके उसकी फोटो घीचे दी, और अभी यहाँ पर भी आके लपड़ा जिका ने बितूँ, उन्हें मेरे पाद उटाया, चलाट मेरा जो पद है न, जरा भी जुका तो सब खतम, अगर एक भी गलत फैसला लिया, तो पद ही खत्म हो जाएगा, एलेक्शन भी करीब आ रहा है, अगर नाम खराब कर दिया तो पद चला जाएगा पापा एई, क्या हुआ तुझे उस टेंडल मनी ने मेरा पैर तोर दिया, तेरा और उसका लफड़ा हुआ क्या, मैं अपने दोस्तों के साथ मार्केट में था, हम लोग एक लड़की को छेड रहे थे, उसी समय उसने आकर मेरा पैर तोर दिया अब तक तो वो अपने साथी खेल रहा था, और आपके बेटे को भी नहीं छोड़ा मैं जो बोल रहा हूँ, गुस्ता मत हो ना, अगर साप के बिल में हाथ डालोगे तो डसे गई ना मेरा मतलब वो साप है, और आप बिल में हाथ डालने वाले कॉलेज का टाइम हो रहा है, और प्रोफेसर हमेशा डाटे रहते है, अगर आपको कोई तकलीफ ना हो तो मेरी गाड़ी में बैठ सकते हो, मैं छोड़ दूँगा अब बहुत हो गया, अच्छे से सुखा लेना, लगता है मैं कुछ गैस पर रखकर आई हूँ, भूल गई, जलने की महकारी है अरे मेरे शराभी मामा, चलो चलते हैं, अरे भाणजे, तुम अंदर जा मुझे तोड़ा काम है, उससे जूट बोल रहा है, या काम है आपका मुझे पता नहीं है क्या, ठीके जाओ लेकिन जल्दी आजाना कि अधिए, पर उन्हें अधिए, उन्हें या क्या पुट्वाविश्य गिर गया है, आपका मेरे जाओ अधिए, तुम्हें उठा कर डाल लो ना, देखो ना, हाथों में मेहंदी लगी है, मैं कैसे डालू अधिए, यह तो खिलारी निकला, इतनी नजर रखने के बाद भी इसने पायल चुरा ली, इसने पायल चुराने की हिम्मत कैसे की, मैं नहीं छोड़ूँगा इसे, ए वांजे, तु उधर क्या कर रहा है, इसका पल्लू नीचे गिर गया था, वही सही कर रहा था, या मामा ची आपने, क्या हुआ, क्या हुआ मामा, ये क्या है, ये तो पायल है, ये पायल है, तो मुझे नहीं पता क्या, मैं इसे प्रमन बोल रहा हूँ, तुम्हारी गाड़ी में कैसे आई, मुझे क्या पता मामा, मुझे पता है, तुम ने उस लड़की को लेट दी थी न, उसी ने तो गिप दिया, अरे मामा वह अपने आप गिर गई होगी तो मैं बना कर पीलूंगा तुम मेरे बेटी और अपने पेटी के शादी कर रहा है कि नहीं यह बता से इतनी बी क्या जल्दी है अभी घर का पानी बाहर थोड़ी जाने वाला है घर का पानी बहार निजाका यह सब्राणी को थैस्ति ओटार यह जोतिश का शक्रत रहने ही दो फहले अंदर जाकर खाना खालो अराओ आराम कर लो चलो मैं दे देती हूं कि अ अरे मामा वह पायल देना मामा अरे ये सो भी गए क्या जोती कौन है आप है ये आपकी पायल अहां ये तो मेरी है उस दिन मैं आपकी गाड़ी में बैठकर कौलेज जा रहे थी तो नीचे गिर गई होगी थैंक्स मामा के लिए कौलर ले गया पायल नहीं है मैं कितनी भी छरापी कर रहा हूँ हमेशा होच में रहता हूँ फिर ये कैसे होगा ये भांजा भी ना और पायल भी नहीं है ये पायल लेकर कहीं मज़ा मार रहा है क्या किस से बात कर रही हो बेटी हमेले के लड़के से जिसने मुझे बचाया था ना ये वही है इन्होंने तुम्हारी जान बचाई थी तो बाहर खड़ी खड़ी बात क्यों कर रही हो बेटा अंदर आओ अरे कोई बात नहीं अरे शर्मा क्यों रहे हो बेटा अंदर आओ न मैं कौन हूँ क्या काम करता हूँ अगर ये पता चुलेगा तो अप जोड़ो ये माइने नहीं रखता है इनसान का दिल अच्छा होना चाहिए बेटी अंदर से चाय ले कराना बेटो बेटा तुम्हारा नाम क्या है मनी कंदन अहा मनी कांत ये तो भगवान का नाम है बेटा फिर अंदर आने में इतना शरमा क्यों रह थे मैरा नाम मनी कंदन है लेकिन मुझे सब लोग टंडल मनी कहकर बुलाते है आज पर पैसा देना और चिकन कि सप्लाई करना ही मेरा बिजनिस है चिकन कि सप्लाई करना कौन सा बुरा काम है आरे काली माता की पूजा के लिए बली तो चढ़ाते ही है ना हम लोग वो भी तो मांस ही है ना तो क्या हम जानवर की बली देते हैं तो अचुद थोड़े हो जाते हैं चाय पियो, कोई भी काम करना बुरा नहीं होता है बेटा इसने चाय अच्छी बनाई है ना ठीक है तो मैं चलता हूँ बेटा मेरी बेटी के इज़ट तुमने बचाई है मैं जब तक जिन्दा हूँ तुम्हारा अहसान मानूँगा अब ये क्या बात कर रहे है अच्छा मा, मामा जी कहां चले गया है सुबह से कहीं दिखाई नहीं दिये कहीं ऐसा तो नहीं कि शराब पीकर कहीं पर लेट गए होंगे ये ले, सुबह सुबह निकल गए होंगे, मार्केट या कहीं और देख रहे, लड़का और लड़की की कुंडली सही है, यहीं बोलना अगर उधर कुछ घरबड होई न तो तुझे काड़ दूँगा मेरी बास समझ क्यों नहीं रहे हो, मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि लड़के की कुंबराशी है लड़की की वर्शब कुंडली मिली नहीं रही है, मैं जूट कैसे बोल सकता हूँ यह सब कानी मुझे मत बता, अंग्रेज लोग भी कुंडली दिखा कर ही शादी करते हैं, क्या वो लोग भी अच्छे से जीते हैं, मुझे रिष्टा चाहिए, चपचा बता क्या भाई तुम भी बुआ जी, आप अपने बेटे से बहुत प्यार करती हैं, और वो भी आपको बहुत प्यार करते हैं, लेकिन वही प्यार, आपको मुझसे भी करना चाहिए, आप यह क्यों भूल जाती है, यह क्या बोल रही है, तुम दोनों मेरे लिए एक ही जैसे हो, बैन सुनो, मैंने ज जोटिष को सब बता दिए, अरे इतनी जल्दी क्या है, जोटिश को लेकर आने की क्या जूर्विह है? लड़के की कुंडली में शनी और केतु दोनों एक साथ हैं और लड़की की कुंडली भी सही लग रही है लेकिन बात यह है कि दोनों की कुंडली बहुत अच्छे से मिल रही है तो फिर शुब मुहरत का दिन बताइए आने वाले अगले महिने की दस तारीक को शादी करवा सकते हैं लो इसे खुशी से रख लो तुमने मुझसे जोट बुलवाकर बहुत गलत काम करवाया है यह सब कानी मुझे मत बता यह सब मुझे पता ले रख ले रख ले रख ले रख ले चाहिए कि नहीं का पैसा मुझे चाहिए ने रख लो पहले मणी की घर पर पत्रिका देनी है ठीक है ना अरे वाँ बहुत खुशरत दिख रहा है कितना अच्छा है ना और कितना बड़ा पत्रिका दी देते हैं अरे तुम आई हो बेटी हाथ में काट चेरे पर खुशी है घर में कुछ प्रग्याम है क्या हम लोगों को खाना मिलेगा ना जरूर आप सब के लिए खाना है लेकिन आप लोग जो सोच रहे हैं वैसा कुछ नहीं मिलेगा उसे तो हम लोग रोज खाते रहते हैं बेटा हम को सिर्फ तुमारी शादी का ही खाने खाना है माने मुझे यहां पर भेजा है पत्रिका देने के लिए एक बैरे वाञे और मेरी बेटी की शादी है पहला गण के मंतिर में रखने के लिए कह लिए बहुत नशर नहीं चलो चलो अंदर आओ ये लीजे माजी, मेरी शादी की पत्रिका वहाद खुशी हुई पैसे शादी कब है? अगले हफते है माजी हम लोग जरूर आएंगे, मेरे बेटे की सगाई है तुम भी इसकी शादी में जरूर आना पत्रिका लेकर आना बेटा तुम भी ना मा, घर पर आयोए महमान को पत्रिका देने के लिए बोल रही हूँ और मैं उनके घर जा कर दे दूँगा वही सही रहेगा माजी तेरी मा एक तीर से दो निशाने लगा रही है जोब रहो ना माजी कोई बात नहीं माजी मुझे दीजे या पापा को एक ही बात है ए भाणजे, घर पर जा करके शादी की काड़ देने की क्या जरू है जब वो यहीं पर आई है तो उसे काड़ यहीं पर देदो जाओ अपमेना मस्ती बहुत है अमरावते, जराब वो पत्री का लेकर आना तो आज शुक्रवार है बहुत अच्छे दिन आई हो ठीक है? इधर लाओ यह लेजे यह है मेरी बेटी अमरावते खुदी अपने हाथाँ से देदो ठीक है ठीक है यह लोग मायने के घर पर दुमी लोगों ने ठाना बनाया था ना एक और अच्छे से काटना पिछली शादी में बहुत बड़ा-बड़ा था कौन है आप लोग? हम लोग धोल वाले है वो मुझे पता है मैं का पोस्टमेंट बोल रहा हूँ मैंने आंटी पढ़िया लग वाने के लिए का था वो दूसरे गाउं की शादी में डोल बजाने के लिए गया है अच्छा ऐसा आप लोग इधर सोचाईए एक तब मस्चंटियाव आएगे सुबह टाइम पर उठका डोल बजाना शुरू कर देना सुबह शादी है यहां माँ बैठ चाकर सोचा चुटा किंग कहां पर है पीछे जाकर देखना बेटा इस खर में तो सारा काम मुझे ही करना पड़ता है किसी को कुछ पता ही नहीं दीदी पते कहां है अंदर ही है कॉफी पावडर दूद सब कुछ है यहां मैं जरा जाकर देखो बाईया जली जाकर सोच आईए ना अरे जाकर सोच आईए ना ठीक है क्या हुआ बेहन धोल वाले लोग कहां चले गए वह शरापीकर आने के बादी बजाना शुरू करेंगे के अचनलिया मैंगे अचनलिया में जाकर देख था तुम जासंड राचे तुम आईए उच्छा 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 हुच्छा हुच्छ ज़ा था था संग्अ हां हम् अहा हम उच्छा अब भाहा है जो भाया उठ जाओ उन डोल वालों को भी उठादो जाकर रोल वालों को उठाने से पहले नं काम वालों पड़ेगा मेरे सक्का मिलों शरापी तेले के नहीं तक सबढ़े ए उठो पर जाकर अमरावती को उठादो जाब तुम लो यह सिर्फ धोल यहां पड़ा बजाने वाले का चले गए करें अस्वार्ण वह डोल बजाने वाले नहीं यह यह पिर निकले नहीं गए तो नहीं है दी जी वह रूम में नहीं है पता नहीं कहां चले कि यहां जा जा कर वांजो बताता हूं कि यहां प्रावती कमरे में इसको पहला हुआ है यहीं कहीं होगी जाकर देख दोना चेंगी है बेटा यहां पांजया और अम्रावती कुछ समझ में नहीं आ रहा है मुझे बहुत घबराट हो रही है आया माली क्या हुआ सब लोग घबराए हुए दिख रहे हो अरे दुलानी घब हो गई है क्या कह रहे हो दुलानी यहां से गायब है अरे चल चल कर देना इन लोगों ने बजे के डाप करके मेरी शादी इससे गराती है अगर मैंसे मंगल सूत्र नहीं पहनाता तो वो लोग मुझे जान से मार देते भाई उन लोगों ने मुझे धमकी दे थी मुझे माप कर दीजिए यह सब क्या हो रहा है मिटा इधर यह वो देखिये अगर तुम इसे मार दोगे तो तुमारी परिवार को कौन देखेगा अगर तुम इसे मार डालोगे तो जो हुआ है वो सही हो जाएगा अगर यह सब आप देखते हैं मालिक तो बहुत खुश हो जाता है यह देखिए देखिए जो काम मुझे करना चाहिए था वो काम तूने कर दिया इसलिए गिफ्ट ले ले वो जिस लड़की से शादी करने वाला था उसकी दूसरे से शादी करवा कर तूने उसके चेहरे पर कालिक पोट दी है यह मेरे लिए बहुत हो गया जिर्फ इतना ही नहीं अभी और बाकी है अरे वो तड़प रहा है उसे मैं देख नहीं पा रहा हूँ यार यह सब कैसे हो गया हाह कि एध थोस नहीं क्रेंचbay कि आव यार कि एध एध ई पालव मेरे घादी है है यार अजय्थ यार के आनिउस्व मैं ःव बोड़वी घाव beleza कि अई फई सूआ हूल थार्ड़ों तुम लोगों की दुश्मनी मेरे साथ थी, तो उस मासूम लड़की की जिन्दगी तुम लोगों ने तभाग कियों की? मेरे घर पर आकर मुझे पर ही हाथ उठाया मेरे घर आकर सबको मार कर चला गया तु सरकार से किस बात के पैसे लेता है? सिर्फ पगार ही नहीं, ये लोग साइड में भी लेते हैं ये आपी को बोल रहा है जिसने आपके उपर हाथ उठाया, आप मुझे नाम बताए, मैं एक्शन लूँगा बहुत उखाड लिया तुने उखाडने वाला तो आया और उखाड बुखाड के चला गया? ये भी उखाड लेंगे जो हुआ वो बता वो क्या हना साब, टंदन मनी जिस लड़की शादी करने वाला था उस लड़की की किसी लड़के से जबरदस्ती शादी करवा दी इसलिए तो मनी को इतना गुस्सा आया और यह यहां के हम सब को धोकर चला गया हमारी इज़त चली गई यार ए चप रहे, तू अभी उस मड़ी को सड़क पर मारते हुए पुलिस टेशन लेकर आओ और उसके हाथ पैर तोड़ देना, समझे कि नहीं मैं आपको गुसा समझता हूँ, अरेस्ट नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते सहब, अगर मैंने उसे अरेस्ट किया तो आप रब्लम में पड़ जाएंगे ये क्या कह रहा हूँ, जो समझ में है वो बोलो सेक्शन 352 के अनसार, उस पर मारपीट का केस कर सकते हैं फिर वो केस कोट में जाएगा वकील पूछेगा की बात क्या है लड़की को किड्नैप करा कि उसकी शादी करवाई अगर उसने बोल दिया तो आपकी कानी खतम, कानून का फैसला यही होगा मैं जानता हूँ कि आप कौन है लेकिन कानून सब के लिए एक है अगर उसके उपर मारपीट का केस किया भी तो वो एक या दो महिने में ही बाहर आ जाएगा अगर कोट गया, तो लड़की को किड्नैप किया है, शादी करवाई है क्रिमिनल ओफेंस के तहट, आपको जेल हो सकती है आपको क्या चाहिए सिर्फ इतना ही नहीं, आप एलेक्शन भी नहीं लड़ पाएंगे और पद भी चला जाएगा ए वकील, मैं कन्फ्यूज हो रहा हूँ चोटा मोटा कन्फ्यूजन नहीं, ये बहुत बड़ा कन्फ्यूजन है पहले तुम दोनों को मार देना चाहिए, चलो चलो, भाग, भाग चलो, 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 जातर देखो कलेटर साब, ये लोग शराब को फूल के नीचे रखकर स्मगलिंग करते हैं, देखिए साहब, इस शराब को पीकर गाउं के बहुत सारे लोग मर गए इन्होंने आकर हम सब को बचाया, नहीं तो पता नहीं कितने लोग मर जाते इस एरिया के पुलीस वालों को जो काम करना चाहिए, वो आपने किया है, गुड, किप इट अप थैंक्यू सर मदुराई के लोगों को जहरिली शराब पीने से बचाने वाले मनी को कलेक्टर ने बधाई थी टंडल मनी, टंडल मनी क्या है, इसे जितना काटो उतना ही बढ़ता जावा है उसे काटना नहीं चाहिए, उखाड डालना चाहिए, वरना वो हमें उखाड देगा वो राज शेकर हम लोगों से पैसे खाता है और कंप्लेंट भी नहीं लिखता है वो कैसे लिखेगा भला, अपना केस कितना वीक है तुम्हारे कहने से वीक नहीं है, ये पहले से वीक है, मेरा मतलब आपकी तबियत है कौन वीक है, कौन नहीं, अब दिखाता हूँ बस आपने तो कहे दिया ना कि आप मेरा जुटा किस नहीं करेंगे तो फिर आपको डरने की क्या जरूरत है वकील साहब मनी वो बात नहीं है, मेरी बेटी रोज कॉलेज जाती है और तीन बज़े तक घर आ जाती है लेकिन आज वो कॉलेज से घर नहीं आई, कॉलेज वालों ने कहा वो कब की चली गई अच्छा पॉलिस टेशन में कंप्लेंट कर दी है क्या MLD ने सबको खरीद लिया है मनी, इसलिए मैं तुम्हारे पास आया हूँ वकील की लड़की बहुत खुबसूरत है क्या भाई इसे कुछ किया भी नहीं फिर भी रो रही है शायद मेरे आने से पहले आपने कुछ कर दिया होगा एक नट किया मैं देख क्या था हूँ एक तो खुम्हारे पास बहुत है कौन है कौन है अगर मढद है तो सामने आना कौन है कौन है ऑधर ओख घह बाई भूँओ तोभ भ्या जो और भूँ अभ टो अभू'll अभूँ अभ्या अज्या अभ्या अव्या मेरा नेजिये आड हादू क्या हुआ तुम्हें यहीं पर रुको ठीक से गिन लिया ना अब फल बेचना बंद करो और पैसे दो साहब जो पैसे थे उससे हमने सामान करीद दिया अगले हफते सारा चुका देंगे ब्याज दे कर इसे ले कर जाना इसे छोड़ दीजे ये एक औरत है साहब हैं फिर हम सब लोग कौन हैं क्या हम सब के दाथ तूट चुके हैं हाथ में लाठी लेके चलते हैं क्या देखो अगर ज़्यादा समय लगाओगी तो ब्याज बढ़ता रहेगा और ये मा बनी तो जिमिदार तुम होगी मेरा वांजा भी रहे आप यही चाहते हैं तो ले जाए इसे इसके पहले से ही तीन पती हैं सहब पहले पती को इसने एक छोटी सी लड़ाई में सर पे पत्थर से मार मार कर इसने जान से ही मार डाला सहब और दूसरे पती को जब वो सो रहा था तो नीन में ही उसका तकिये से मू दबा कर उसे भी मार डाला और तीसरे पती को एक ही लात में घायल कर दिया आजकल वो आपने आखरी दिन गिन रहा है अब इसे एक नया साथी चाहिए लेकर जाहिए आप मेरे घर की राज कुमारी को ए सुनो, अगर मैं इस जगा पे तुम से फिर पैसे मांगने के लिए आया तो तुम मुझे जाडू लेकर सर पे मारना और जोड से मारना चलो मामा नमस्ते बेहन जी, नमस्ते बेटा, आए, आए चले आज के बाद से वो यहां से ऐसे भागेगा कि लॉट के नहीं आएगा डेकोरेशन अच्छा है नमस्ते भाई इसकी बेटी वो जो खड़े है उसके साथ चिपक कर खड़े होने वाला पोस देती है तो मेरी बेटी के बारे में ऐसी बाते मत करो जो मुँमें आ रहा है बोर रहा हो हम दोनों की इसमें कोई गलती नहीं है तुम्हारा बेटा ही इन सब की असली बजा है चुपो जाओ तुम क्या जी, अपनी बेटी का चरित्र नहीं देखा मेरा ही बेटा मिला था क्या इसके लिए हमें ऐसे संबंदी नहीं चाहिए हमारी तो इस जथ ही चली गई बेटा चलो यहां से अरे बेटा कहां जा रहा है हो वो लड़की मेरे ऊपर आकर गिर गई थी उसे गलत फोटो निकालने वाला वो अमेले का लड़का ही है और इसके साथ मेरा कोई संबंद नहीं महरवानी करके मेरी बात सुनी इस लड़की की शादी और यह उसके साथ गुमने वाला तुई है ना इसे जो शंग बजाना था वो तो बजा लिया इसके बाद लोगों को जो करना है वो तो करेंगे अरे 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 आवाई चलते हैं अरे बदाओ पापा पापा इतनी बड़ी बेज़ज़ती होने के बाद इसके साथ कौन शादी करेगा अब मरने के सिवा कोई चारा नहीं है जल बाजे में कोई फैसला मत लीजिए आपकी बेटी की शादी तूटने की वज़़ा अब सिर्फ मैं ही हूँ अगर आपको कोई तकलीफ ना हो तो आपकी बेटी के साथ मैं शादी कर सकता हूँ तुम करोगे मैं तो यह सोच भी नहीं सकता कि तुम मेरी बेटी से शादी करोगे हम दोनों की जाती अलग है यह शादी होनी मुश्किल है फिर भी तुम यह शादी करना चाहते हो मैं तुम्हारा इसान मनूगा बाया पैर अंदर रखकर जाना बेटा बैठे रहो बेटा बैठे रहो आराम से बैठो क्यों बेटी जोती तुम ऐसे मुह लटका है क्यों बैठी हो पापा से नाराज हो क्या नहीं पापा जोडियां उपर से बन कर आती है मैंने बहुत सुना है लेकिन आज यह बात साबित हो गई जिसके साथ तयारी की थी उसके साथ नहीं, बलकि तुम दोनों की शादी होना तैथा कुछ दिन पहले तुम घर के अंदर आने में शर्मा रहे थे और अभी मेरे दामाद बन कर बैठे हो, ये सब भगवान की लिला है, जिसे कोई नहीं समझ पाता इतना बोलने के बाद भी तुम लोग इस तरह शांती से बैठे रहोगे क्या, एक काम करो, तुम दोनों मंदिर जाकर आओ, सब कुछ ठीक हो जाएगा आज के बाद तुम दोनों खुशी-खुशी अपनी जिन्दगी की शुरुआत करो, ठीक है ना? सुनिये, लगता है बारिश होने वाली है, यही साइड में खड़े हो जाते हैं झाहूँ क्चूः क्या बारिश शयोट हम चूतरा, क्योति फेसर। जो चनो चल्ई मيस चलते चलते ही आगए कर दो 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 छो कर दो वाइ दो विय खो में इसक रड़ हुई हुई angry झाँ पिल्ञ हुई सिर्ञ पिल्ञ हुई чув Item हुई हुई हुई हुआ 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 है शेर्वा तुम भी नहीं मैंने तुम्हारी जान बचाई यह तुम भूल गए क्या तेरा जिकरी दोस्त नहीं हो तेरी जान लेने वाला यम्राज हूं मैं तुम्हें मुझे हजारों लोगों के सामने मार कर बेजती की मेरी जान तो उसी दिन चली गई थी असलिए आज मैं तेरी जान ले रहा हूँ तुम्हें मेरी वाट लगाएगा तुम्हें में तुने शराब का समराज्य मिटा डाला था ना तुम्हें मार दालिये इसे तुम्हें तुम्हें मैंने कहा था उस तुम्हें से दोस्ती मार कर मेरी कुम्हें देवी ने भी से नहीं बचाया मैं क्या करूँ मैं जल्दी चला जाएगा मैं ऐसा लग रहा जैसे वो मेरे सामने खड़ा जब उचोड़ा था मैं अपने कंदे पर घुमाता था अज मैं उसे शम्षा ले गए आपने कंदो कुल अपेशा मुझा मामा कहकर ही बुलाता है अरे मेरे साथिके भी ऐसे ही ती अब तुम्हारे में जन्दी ऐसे हो गई है बदबार अब का बेटा इस दुनिया से चला गया आप लोग तो रो रहे हैं मेरी बेटी का पती चला गया अब मैं क्या करूं मेरी समझ में नहीं आ रहा भोनी को कौन रोख सकता है सब भगवान ही करते हैं मैं क्या करूं मेरी समझ में नहीं आ रहा कि टंडर मनी के कट्ल में शक अभी भी जारी है घोई गवा ना होने की वज़े से मले बेलू शेरवा इन तीनों को अभी फिलाल बाईजद बरी किया जाता है और इस केश की जल से जल चानविन करके वोट में हाजिर करने के लिए पुलिस डिपार्टमेंट को मैं ओडर देता हूं भाई अपने तीरु मंगलम कनेक्शन में एक दो फ्लैट अपने इस इंस्पेक्टर को दे देते हैं हम क्या नहीं देने वाले थे यह लिए बीना छोड़ देगा क्या सर आप नराज तो नहीं हो गया वहाँ पर फ्लैट का रेट क्या चल रहा है हम लोग उसे गिफ्ट कुछ नहीं बस ऐसा ही जानने के लिए इनके एरिये में पहले से इनके दो तिन फ्लैट है अरे इसलिए तो दो देने के लिए दोनों को एक ही चेकर पर रखेंगे तो प्रॉप्लम हो जाएगी जिसकी उकात नहीं है उसे मास्टर की नोकरी और जिसको नोकरी नाम मिले वो लगता है इन जानवरों को चराते चराते मेरी जिंदिगी ऐसे ही निकल जाएगा कहावत को क्यों उल्टा बोल रहे हो जिसकी उकात नहीं होते उसे मास्टर की नोकरी जो चोरी करता उसे पुलिस की नोकरी ऐसा बोलो चल जल्दी आओ अबे शाम हो गई है बूतों के आने क तो भूत भी तो होंगे ना जा मैं छोटा था तो रात में सिनेमा देखकर आ रहा था तभी रास्ते में वन पॉइंट टू की सफे साड़ी पहने हुए एक भूत निको देखा अच्छा टू पॉइंट टू का ब्लाउस होता है तो वन पॉइंट टू की साड़ी कहां से क्या तुमारी दादी ने नहीं बताया है यह तो मेरे भांजे जैसा दिख रहा है मुझे भी ऐसा ही हो रहा है क्या हुआ है मैमा जरा उदर देखो तो अपने मानी जैसा दिख रहा है ना यह तो भांजे की जैसा ही है मुझे मामा मामा करके बहुत प्यार करता था इसलोगा भूत बनकर मुझे दिखाई दे रहा है लेकिन वो सब्सक्राइब लोगों को भी दिखाई दे रहा है ज़रूरी है क्या उजो जा रहा है भूति होगा चलो चलो उसका पीचा करते मुझ बहुत यह बहुत यह बहुत है अरे मामा यह बहुत तो गायब हो गया लगता है यह बहुत के लिए के लड़की देखना शुरू कर देंगे देखा मामा कैसे गाइब हो गया शायद वो घर गया होगा अपनी माह से मिलने के लिए चलो घर चलते हो से देखते हैं चलो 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 अच्छी तरह से देखो मामा कुछ दिखाई दिया अधा राएं ऐजया गर के अंदर जा रहा है चलो चलो दो इन चलो वह वह बहुत के डर से कब का भाग गया यह तो है नहीं तुम चलो अजो देखा मामा वह बहुत होने के बापजू नेकदम सई अट्रस पर झा रहा है बड़ा भूत होकर भी अपनी माँ को देखने आया है मैं जानतों मेरा भांजा बहुत दीर था अरे कहां ख़ड़ा है वो तो अंदर क्या चलो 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 है भगवान अरे मुझे डर लग रहा है अरे नहीं में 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 ख़ड़ा भांजा बहुत दीर रहे है मैं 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 जिन्दा नहीं है तो लकडी कैसे उठा रहा है यह और मेरे भांजा भाँड़ों एक को भी नहीं छोड़ना है सब को औरिस्ट करना है ओके बहुत दिनों बाद हम सब मिलकर शराब पी रहे हैं बहुत मसा आ रहा है पुलिस टेशन में बैट कर शराब पीना किक जैसा लग रहा है तो क्या चले जाओगे बाहर घुप चिल्ला चिल्ला के पीएगा और तो और बाद में एक ही बाद बोलेगा बाटी चाहिए छोड़ना यार बहुत लोग करोड़ों रुपए कमाते हैं अपना भी ऐसा ही है हम लोग 10-20 कमा रहे हैं और क्या अरे साब 10-20 कमाने से घर कैसे चलने वाला है जब थोड़ा पड़ा कमाएंगे तभी तो घर चलेगा ना वहले गम कमाता था क्या जो और चाहिए तुझे और क्या मुझे चाहिए जितना मिल जाए कम ही रहता है राजनीती वाले लोग और पुलिस वाले लोग साथ रहे तो घर अच्छे से चलेगा तभी तो कमाई होगी मुझे ही देख लो उसने मुझे कितना टॉर्चर किया लेकिन वो सब कुछ छोड़कर आज मैं तुम लोगों के साथ शराब पी रहा हूं और मज़े कर रहा हूं और मुझे लगता है यह तो आम बात है इसक्यूज में यह लेकर जाइए ना कि जड़ा इधर गूंबना अज्जे से दिखाना यह क्या कर रहे हो यह क्या है तुम यहां पर मेरी पोटो खीच रहे हो दिम्मोंग तो खराब नहीं हो गया अरे गुज़ा क्या हो यह चमड़िव देड़ोगी ठीक चलो चमड़िव देड़ के दिखा चोड़ो मुझे गले लगजा चोड़ो आज़ा चोड़ो आज़ा चोड़ो कोई बचाओ मुझे क्या हो रहा है यहां पर कौन है देखिए सर में लीडी कॉंस्टेबल हूं कप्ड़े चेंज करते समय मेरी फोटो कीच रहा था तो चल रहे हैं पुलिस टेशन में अपनी मर्जी से बैठ कर यहां पर गुल्चरे उड़ा रहे हो आपको पता नहीं है इस शहर में रहने वाले सारे बदमाश यहीं आकर पीते हैं माली को भी पसंद आयो तो यहीं आकर पिने लगें मैं यहां का MLA हूँ आप यहां नहीं हैं क्या आये पाठी किया जाए अच्छा MLA का पद है इसलिए इतना हवा में उड़ रहे हो सीएम को एक रिपोर्ट भेज दूगा ना तो यह पद भी नहीं रहेगा सर सोरी सोरी अरे यार क्या है ये अलो बोलने से पहले हमारी पावर जान लो जब चाहे तुम्हारी वर्दी उतरवा सकते हैं समधन जी आपके बेटे के गुजर जाने के बाद आप सबको उसके याद आती होगी पिछली बार आपने इसको देखा तो अपना बेटा समझ कर बेहोश हो गई थी ना दुनिया में एक ही शकल के बहुत लोग होते हैं वैसे ही ये भी है चोटी उम्र में उसकी मौत हो गई इसलिए मैंने सूचा कि शायद उसकी आत्मा है वो मरने के बावजूद भी अपनी माँ और अपने मामा को देखने के लिए आया था ये देखकर मैं बहुत खुश हुआ मेरी शकले से मिलने वाले आपके बेटे मनी के बारे में सोच कर मुझे भी बहुत तकलीफ होती है मैं अपने बारे में बता देता हूँ इस गाओं में मैं नया इंस्पेक्टर अपॉइंट हुआ हूँ मेरा नाम है राजा आप बिल्कुल मेरे बेटे की तरह दिखते हैं मेरा बेटा मेरे लिए सब कुछ था आप ही नहीं माजी मैं जब से यहाँ पर आया हूँ इस गाओं में सारे लोग देखकर मुझे डर जाते हैं देखा ना कितनी साफ बात कर रहा है आप लोग बेवजा चिंता कर रहे थे ठीक है माजी मैं चलता हूँ पहली बार मेरे घर पर आये हैं कुछ खापी कर जाएए ना साहब हाँ बेटा हमें माव कर दे ना अरे कोई बात नहीं चाय क्या है अगली बाहर तो मैं खाना ही खाकर जाओंगा ठीक है पिटा लगा जाकर आप जाकर जाए ठीक है बिटा जाकर आकर आख शोल्ड़े व्या गौए अपिछ युथ ₹ज्ज्ट-टे कर दो एट जाकर आख़ाक जाकर आख़ा है तोड़ को दो तोड़ दो इससे शाठ्व दो भाष यूफ lavat अरे सुनो मैं जब भी तुम्हारे पास आता हूं तो इसमें लग जाती हो आगे का क्या प्लानिंग है बताओ ना क्या अरे कुछ अजीब लग रहा है क्या मेरा कहना का मतलब है कि हम दोनों का दिल कम मिलेगा बताओ मार्केटिंग में वसूली करने के अपने लोगों को पुलिस खीच कर ले गई है उस इंस्पेक्टर को मैं कैसे भगाता हूँ आप भी देखिएगा वो इंस्पेक्टर को याम आदमी नहीं है हमने उस लड़की को उपर हाथ रखा था उसने अरेस्ट किया लेकिन उसने केस नहीं किया उसे पता है मेरे आदमी हफता वसूल करेंगे लेकिन उसने इंक्वाइरी नहीं की ये बात कन्फीजन वाली है बस यही बोल रहा हूं से मार डालो अगर उसे कुछ किया तो हम पर मुसीबत आ सकती है ये बात याद रखियेगा सही का पहले हम लोगों ने मनी को मारा वो आम आदमी था लेकिन ये सरकारी आदमी है हमने अगर इसे मारा तो प्राब्लम हो सकती है किसी को पता नहीं चलेगा किसने मारा काटे को काटे से निकाला जाता है उस इंस्पेक्टर को मारने से पहले इसे खतम करो अभी क्या करने की सोच रहे हो जजने अपना फैसला सुना दिया है अब हम लोग क्या उखाड लेंगे उन्होंने रिहा किया उसी की वज़े से हमारी वाट लगी है वो क्या कह रहे थे एक भी गवान ना रहने की वज़े से लोगों को रिहा किया गया असली गुनहगार को पकड़ने के लिए पुलिस डिपार्टमेंट को मैं आदेश देता हूँ कमाल कर दिया उन्हें देखा भाई ने क्या बोला कि जाज ने कमाल कर D얜 सुना नतुमने मेरे साथ कब करोगी कमाल हाँ हाँ हां करती हूं करती हूं हाँ वो सब कुछ में देख लूंगा है सचिंदां मत कीचि है एक मिनिट है, क्या हुआ पांच दिन के छोट्टी चाहिए थी, क्या कहां पांच दिन, किस लिए, अपनी बीबी के साथ कोड़े कुनाल टूर पर जा रहा हूं सर, कोड़ाइक कर, सेकेंड है क्या, आहां सर, इंस्पेक्टर से आप से मिलना है, अंदर है, चलिए, ठीक है, य उस दिन आप आए थे, कुछ खिला पिला भी नहीं सकी आपको, तो हम सब को बहुत बुरा लगा कि आप ऐसे कैसे चले गए, मेरे बेटे को मचली बहुत पसंद थी, आप मेरे बेटे की तरह दिखते हैं, अगर आप खालेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा, अगर ऐसी ब आप अच्छे सखाओ, हाँ अच्छा वरा है माचीव एह एह तारा मस्ती जाना, मुझे भी देना यार अरे थोड़ा मुझे भी दे, अरे क्या कर दा है एह राधा क्रिष्ट बहुत अच्छा है, हाहाः थोड़ा सा नमक ज्यादा पड़ गया है गले में खरखर हो रहा है फिर भी कोई बात नहीं है ए राधा क्रिश्न ए मुझे क्या हो रहा है अजीब लग रहा है राधा क्रिश्न पूझे जल्दी आये सर जल्दी आये सर यह दोनों बस सूप पी रहते उसके बाद इन दोनों का यहाल हो गया सूप पहले आमपिलोंस को फोन करो जल्दी ओ किसा है तो पी कर बेहोश हो गया नहीं बेटा आते वक्त प्यास लगी थी तो सोडा पीने के लिए एक दुकान पर गई अजया अजया है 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 वहीं दुकान के बाहर दो गुंडे बैठे हुए थे तो उन्होंने मुझे मारने के लिए एक चाल चली थे हरे इस समय तो इंस्पेक्टर उसके साथ ही सहर पी करके मर गया हूंगे है अजया अजया है अजया यह यह है यह बात अपने भाई को पता चलीगी ना है तरीफ करेंगे वह अपनी है वह आपने मस्त लड़की आरीए तरीब कावखी HELा मुटेश के तुमारी शादी हो गई और हो गई कि ट्ने जाल हो गए कि तुम्हारे पेट में कुछ पल रहा है गया नालायक कही के बात करने की तमीज नहीं है क्या तुछ में कि यहां को लुटा है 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 तो आफ यह जोड़ें लुटा नहीं डिअट तो अजर को यह जो नहीं हमिला कर बेवजा दो लोगों की जान खत्रे में डौल दी तुम लोगों यह इंस्पेक्टब दुझे बाता है तुने किसको पकड़ा है वे उस कमीने के तुम लोग चमचे हो ना नशे में तुम लोग नाच रहे हो तुझे पता है हम कौन है छोड़ेगा नहीं तो अच्छा नहीं होगा तेरे लिए बाहर जाओंगा ना तो देख लूँगा तुझे मैं ए छोड़ दे वो लोग भी बहुत जल्द पॉलिस स्टेशन में होंगे इन्हें ले जाकर इनकी हड़ी पसली एक कर दो देख जाओंगे अरे कहां जा रहा है अभी आता हूं मैं मैंने आपकी बात कभी टाली है चल बैड़ जा आरे तुम मेरा बैटना छोड़ो तुम यहां क्या कर रहे ह इस दुगानगार के घर के सामने ना नाले में बहुत कच्रा था उसने का कर मैं साफ करूँगा तो एक क्वाटर देगा मैंने नाले को साफ कर दिया क्वाटर लेने के लिए क्या इसलिए मैं यहां पर बैटा हूं क्या मामा एक क्वाटर के लिए कोई नाला साफ करता है लगता है मेरी जिंदगी से ज़्यादा आपकी जिंदगी में कस्ट है यह तरी जिंदगी में क्या है नहीं मामा तुम्हारे मालिक फ्री में पैसे देने वाले हैं हाँ तो मेरे चाचा जी लोगों को सेंट्रल मार्केट में ब्याज पर पैसे देते हैं, मेरा भाई ब्याज पर पैसे देकर पूरे मार्केट में जो पैसे दिये हुए हैं, उस पैसे को वसूली करने के लिए मुझसे कह रहा है, उन लोगों पर फिश्वास मत करना, समझा, क्यों मामा, तुम सोरे होगे, दोंती में साप डाल देंग ठीक है अगर मेरे भाई को यह तो कपड़ा है अच्छा मामा यह किस तरह का कपड़ा है जो चीज अर्थों की है तो मुझे दिखा रहे मामा तुम यहां से चलोगे कि उठा के ले जाओं तुम्हें क्या नहीं मामा एक जरूरी बात करनी है इस लड़के से शादी कराकर मैंने अपनी बेटी की जिन्दीगी बरबात कर दी है तुम किसे कह रहा यह है मैं सच बोल रहा हूं किसको देखकर आपने ऐसा बोल दिया वो किस परिवार से है आपको बता है ना पानेरी गाओं में रहने वाले सबीलो अपने सरपंच से बहुत ही खुश है और इस गाओं में साल में एक बार भव्य मेला लगता है कि तुम ने उसे फेक क्यों दिया उसे सर पर बांदना श्रगुन होता है इतने सालों से तुम बांदते चले आ रहे हो इस साल में बांदू का समझ गये ना क्या है यह यह तो रिवात को बदलने के लिए बोल रहा है क्यों नहीं बदलना चाहिए तेरी मा अलग हो सकती है लेकिन बाप तो एकी है ना उम्हें गाओ में जो इज़्जद मिलती है मुझे भी तो मिलनी चाहिए ना पती पतनी मिलकर सब कुछ अड़ापना चाहते है मेरे पती के बारे में इस तरह बात करने की हिम्मस कैसे मुझे लिए लिए अब बताता हूं तुम्हें कि अथा आधा जो बाइस वक्कम करदा ना तुम्हें होगे तुम्हें हो इसे लेकर जाओ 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 यहां से चले जाओ जाओ लेचलो इसे करे मआ नह लो पाषार यह लो पना अगर और गुल कोर plat सबस चाहे कि अजिस बच्चे को भॉई नी बचात ना इसे अजल दी मालिक बास्पूर ले चलो आज जाओ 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 इसे होस्टे ले के जाओ ले जाओ हम बच्चे को बचा नहीं पाए बच्चा मरा हुआ पैदा हुआ सर हमने पूरी कोशिश की अगर वो पूछेगी तो मैं क्या जवाब दूगा क्यो रोढ़ा हु क्यो रो रहे हु हुआ मालकिन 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 और य 오े आपन tenants गहांड़ा कमें मालकिन कि तो वे वोजे एक दूसरे को बार डाला जिक्या अने रहोता माल्किन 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 हम इन दो बच्चों कौई की सबस्वाल पाएंगे दक्टर बढ़ नहीं है इन दोनों côtरों इसा अगर आप एक बच्चा इह वे देंगे तो आपको पुन्यरप्त होगा क्या क्या रही है मालिक भी मर गया और मालकिन भी मर गई इस बच्चे को देखर आपने मेरी बीवी को बचा लिया देखिये उसकी जैसे इच्छा दी मैं वैसे ही इसकी परवरिश करके एक अच्छा भी बनाऊंगा भाई साहब मेरी बात का बुरा मत मानिएगा दामाद जी के परिवार को जाने बीना मैंने गलत बोल दिया था मैं अपनी गलती की माफी मांगता हूँ अरे क्या कर रहे हैं यह आप क्या कर रहे हैं आप तो हमसे बड़े हैं ऐसा करके हमें शर्मिंदा मत कीजिए सहाव, मेरा बेटा मनी का भाई है हम लोग मनी की आत्मा की शांदी के लिए प्रार्थना करते हैं ठीक है, चलिए शांदी की प्रार्थना करें आप दिया जलाईए क्या है वाजे? मामा मेरी बेहन की बेटी की शादी होने वाली है मामा हूँ, इसलिए पत्रिका में बड़े अक्षरों में मेरा नाम लिखा है फिर दो क्या? उसे बकरी लेकर देने के लिए बोला था मैने बकरी खरिदने के लिए पैसे नहीं है मेरे पास आप एक जानवर दे दे तो बकरी के मीट के साथ मिक्स कर दूँगा और भूल दिया है कि तुझे दस बकरी काटने इसके अब आठ बकरों का ही पैसा है तो फिर यह दो बकरों के बदले में किसी और जानवर को काट करके उसमें मिक्स कर देगा इससम मुझसे कायों यह आडिया मुझे बहुत अच्छा लगा अच्छा तुछ यह काम कर उस बंगले से तू जिया करके दो जानवर उठा करके लेiron को इसे भूरी में डाल कर बांग करके बांजने गों देते जा जा जाज़ा हो किए जाना में वो क्या है मामा 18- Bath Tolla करके उसमें मिला देगा तो उससे कोई फ़रक ने पड़ेगा अरे-मेरे मामा के पास इतना दिमाग है ना किसी के पास नहीं होगा मैं जा कराच अधो ग्लताओं कि अधर देख वो इंस्पेक्टर इधर ही आ रहा है क्या है हम लोग यहां पर बैठे हैं उसे पता चल किया होगा इसलिए कुछ लफड़ा करने के लिए आया होगा है आयो जार भागवान के दर्शन बहुत नसीब से होता है अच्छा बीच लास्ते में बैठ कर क्या हम लोग तो बस आपके गाओं में टंडन मनी करके कोई आदमी था और उस टंडन मनी की कुछ तीन लोगों ने दुश्मनी निकालने के लिए उसकी हत्या कर दी इसलिए उसका पता लगाने के लिए मेरी यहां पर पोस्टिंग हुई है किसीने पुलिस इंस्पेक्टर को लगता है तुम लोगों को कुछ कुछ समझ में आ गया है वैसे इस कहानी को सुनने के बाद तुम लोगों के दिमाग में यह हमेशा घुमती रहेगी कहानी बहुत अच्छी है सार, फिल्म बना सकते हैं, ये कहानी आपने बनाई है क्या है? कहानी एकदम बढ़िया है, हर आदमी को अपने कर्मों के हिसाब से फल मिलता ही है, और तूटी छट के नीचे कभी किसी को सोना नहीं चाहिए हाँ कि अरे जारे बड़ा आया कहानी सुनाने वाला है, हाँ हाँ, तुम चिंता मत करो, मैं सब देख लूंगा आद में सकत्ट सुनाने कभी का तुम फिंता का चाहिए है, उक करिंगा कर आदेक मैं से इंडर आदेख छाह है कर दो हूट विल्हेरे जान लेने वाला यम्राज हूने किया वेलू इस शेरवा का एक हफते से कुछ अतापता नहीं नहीं वाई सही बोल रहे हमेशा बता के जाता है लेकिन इस बार कहा गया अरे कहा होगा मेरे ख्याल से वो कहीं टूर पर निकल गया होगा पैसे कतम होते ही वापस आजाएगा मरा थोड़ी होगा वह है किसी ने कुछ पूछा क्या तुमसे आप से ज्यादा तो मैं दे कर रखा हूँ मेरी पूरी ज्यादा तो उसके पास ही है सुनिए मुझे एक डाउट है कहीं आप दोनों का पैसा लेकर वो कहीं सेटल हो गया हो तो मेरा मतलब अर नहीं तो क्या यह मदूराई के रोड़ पर और सहाब मदूराई के गली में धीक मैंगते नजर आएंगे कोई जीए कोई मरे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता यहां का मैं राजा हूँ मैं हूँ इस वेलो गाड़ी मैं जला दो तुम पीछे बेट जाओ चलो बेट जाओ ना हुआ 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 जए इन, सर आँगे डिए बेढो एए इंस्पेक्टर सर आईए ना सर क्या बात है आप पुलिस टेशन में आ गए मिलने के लिए हाँ पुलिस टेशन देखने के लिए ही आया हूँ मैं अच्छा इसलिए आया है क्या चलिए मैं आपको घुमा देता है अच्छा तो अपने आपको हीरो समझते हो क्या यूनिफॉर्म पहनी है तो जो चाहोगे वो करोगे सुनो दो खून किये हैं तुमने मैंने तुमने जिन्हें मारा है वो आम आदमी नहीं थे मेरे जिगरी दोस्त है मैं छोड़ूँगा नहीं मैं तुझे ऐसे नहीं छोड़ूँगा स्टेट से लेकर सेंटर तक की ताकत को कि इस्तेमाल करके तेरी इस्कवर्दी को उतर्वा दूंगा है इधर देख इस पूलिस स्टेशन को जला कर राक कर दूंगा ठीक है तो फिर देख कि लेते हैं कि कौन किसको जलाता है कि कौन किसको जलाता है देख लेंगे आपका पीजे बोल रहा हूं तुम वही रुको मैं भी आता हूं कि लेंगे लेंगे बोलो है हुघ कि अ अबार्च्ड है हुई हुई है हुई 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 आज बुझ चुटें र penalty लुट या तोちょっとुम हा थे की वार सक्ट metric तुम जैसे कमिने लोगों कांथ इसी तरह से होता है योती भगवान के आरती कर लो बेटी आज शुक्रवार है ना इसलिए नमस्ते, एक अच्छी बात करने के लिए मैं आया हूँ, चलिए अंदर चल के बात करें भईया, आई कौन आया है ये भल ले करके क्यों आया है राजा का भाई मनी गुजर क्या है इस लड़की की जिन्दगी खराब न हो, इसलिए बेटे के लिए हाथ मांगने आया हूँ मेरे बेटे की मौत हुए अभी एक साल भी नहीं हुआ है और इतनी जल्दी लड़की का हाथ मांगने के लिए आ गय है उसकी मांसिक सिती कैसी है, हमें क्या पता हम इससे ही इसकी मर्जी पूछ लेते हैं क्यों बेटी, तुम क्या कह रही हो? नहीं पापा, मुझे नहीं करनी देखो बेटी, मेरा बेटा एक अच्छा इंसान है तुम्हारा पती और मेरा बेटा दोनों एक जैसे ही है ये जिन्दगी तुम्हारी है, खुशियां भी तुम्हारी है तो तुम्हें ही फैसला करना होगा क्यों भाई साब, मैं सही बोल रहा हूँ न मेरा बांजा गुजर गया और ये बच्ची बहुत दुखी है मैं इससे जबरदस्ती नहीं कर सकता मुझे माफ कर दीजे आप सब लोग मेरी बेटी की जिन्दगी के बारे में अच्छा सोच रहे हैं इसमें मैं क्या कह सकता हूँ आप बड़े होकर ये सब कह रहे हैं तो अब इसमें हम लोग क्या कह सकते हैं ये भी तो हमारा ही बेटा है अगर ये राजी है तो हम लोग भी राजी हैं बेटी सब कुछ तुम्हारे हाथों में है मना मत करना बेटी हम लोग जो कुछ भी कर रहे हैं तुम्हारे भले के लिए है बेटी हाँ बोल दो अभी तुम जो फैसला करोगी हम सब उसे खुशी-खुशी मान लेंगे बेटी, तुम्हारे पापा इतना कह रहे हैं तो हाँ कर दो ना सासुमा, आप कह रहे हैं तो ठीक है, चलो सदाख खुश रहा, तुम दोना खुशी खुशी जिन्दगी बीदाना टीक है बापा